नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में और आप सभी को मेरे तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं और जय श्री राम, क्योंकि कल यानी कि 22 जनवरी 2024 को भगवान राम का अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा होने वाला है। और जैसा कि आपको पता है कि 500 साल से ये इंतज़ार आखिरकार अब ख़त्म हो चुकी है और इसके पीछे बहुत सारे कार सेवकों के बलिदान भी हुआ है, उनको हम नहीं भूल सकते हैं और उनके लिए हमारे दिल में एक अलग जगह होना चाहिए, उन्हें हमेशा याद रखना चाहिए। जब भी आप राम मंदिर जाते हैं तो उन कार सेवकों को ज़रूर याद करें और उनके चरणों को अपने हाथों से नमन करें, उनको याद करके और अपने हृदय में हमेशा के लिए उनको बसा ले, क्योंकि उनके ही वजह से आप जो ये भव्य राम मंदिर देख पा रहे हैं, उनका ही ये सभी मेहनत का फल है। और आप यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं किस तरह से उस समय लोग हज़ारों की तादाद में किस तरह से बाबरी मस्जिद के ऊपर चढ़कर और उसे तोड़ा गया, क्योंकि उसके नीचे भगवान राम का मंदिर का अंश पाया गया था और वो लड़ाई आज तक चलते आ रही थी और आखिरकार उस लड़ाई को जीत लिया गया और राम मंदिर बनकर आज तैयार है। आज पूरे अयोध्या का कायाकल्प हो रहा है, देख सकते हैं आप। और उसी प्रकार से आप इस पिक्चर में भी देख सकते हैं कि किस तरह से लोग यहाँ पे कितने भगवान राम के लिए उत्सुक थे उस समय जब बाबरी मस्जिद को वो तोड़ रहे थे और कई लोगों ने उस समय गोलियाँ खाई, उनकी जान भी चली गई और कई लोगों का उस समय पैर कट गया, हाथ कट गया, क्योंकि वो ऐसी जंग थी जिस समय लोगों के हृदय में सिर्फ और सिर्फ राम के ही खून दौड़ रहे थे और उन लोगों का ही बलिदान का ये फल है कि आज हम आज भव्य राम मंदिर अयोध्या में बने हुए देख पा रहे हैं। तो ये सभी राम मंदिर का जो श्रेय है वो कार सेवकों को जाना चाहिए और उनके चरणों में सत सत नमन होना चाहिए। तो जैसा कि आप जानते हैं कि अभी नेक्स्ट एग्ज़ाम जो है वो हमारे आयुष सिस्टम में भी लाने का प्रयास किया जा रहा है। हालांकि इसके लिए कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है, फिर भी जो गैजेट दिया गया था उसके खिलाफ अभी बहुत सारे प्रोटेस्ट हो रहे हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं कि अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं यहाँ पे आयुर्वेदा, यूनानी, होम्योपैथी और मेडिकल सिस्टम से सभी चीज़ों के बारे में वीडियोज़ हमेशा पोस्ट करते रहता हूँ। फ़ोटो में आप साफ-साफ देख सकते हैं कि कहीं पे लिखा हुआ है से नो टू नेक्स्ट एग्ज़ाम और बहुत सारे सरकारी और प्राइवेट कॉलेज के बच्चे आज प्रोटेस्ट कर रहे हैं क्योंकि नेक्स्ट एग्ज़ाम कहीं ना कहीं देखा जाए तो अभी जो 19 बैच के बच्चे हैं, 20 बैच के बच्चे हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ी समस्या जैसी भी लग रही है, क्योंकि उनको फाइनल एग्ज़ाम्स देने होंगे, उसके बाद जो पीजी का एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है वो भी देना पड़ेगा। तो ये प्रोटेस्ट अभी चल स्टार्ट हुआ है और इस प्रोटेस्ट का क्या फल होने वाला है, मतलब कि क्या सरकार के द्वारा इसके प्रोटेस्ट करने के बाद क्या उनकी जो डिसीज़न है वो चेंज होगी कि नहीं होगी, इसके बारे में भी हम बात करेंगे।
और भी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ कि बहुत सारे जो कॉलेज है वहाँ पे एक साथ एकजुट होकर लोग यहाँ पे इस तरह से जो है वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि नेक्स्ट एग्ज़ाम जो है वो न्यू बैच से आना चाहिए। मतलब कि जो अभी नया बैच आने वाला है या फिर अभी जो 23, 24 का बैच है उनके उनका जब इंटर्नशिप होगा तब से वो शुरू होना चाहिए। जबकि रूल के हिसाब से जो 2025 में अपना इंटर्नशिप कंप्लीट करेंगे उनके लिए वो लाया गया है। तो यहाँ पे आप साफ-साफ देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पे बच्चे जो है प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो बहुत सारे न्यूज़ वेबसाइट पे आप देखने को आपको मिल जाएगा। यहाँ उसी तरह से यहाँ पे लिखा हुआ है कि protest on Twitter against homeopathy next exam. Homeopathy के जितने भी स्टूडेंट थे उन्होंने प्रोटेस्ट किया ट्विटर पे और urged health minister to cancel exam, मतलब जो नेक्स्ट एग्ज़ाम होने वाला है उसको कैंसिल करने के लिए उन्होंने वहाँ पे आ, मांग किया। और यहाँ तक कि यह भी लिखा गया था कि threat of the petition to the Supreme Court, मतलब जो स्टूडेंट्स है along with the support from various states in Gujarat are not only protesting on Twitter but are also considering filing a petition in the Supreme Court if the government does not reconsider its decision within the next few days. The emphasize that if the government can cancel the next exam for MBBS student, the same should be done for the BMH student as well. तो उनका यही कहना है कि जब MBBS के स्टूडेंट के लिए नेक्स्ट एग्जाम जो है कैंसिल कर दिया गया, उनका न्यू बैच से नेक्स्ट एग्जाम होगा, तो फिर आयुष मिनिस्ट्री के जो भी डिपार्टमेंट्स है, आयुर्वेदा, यूनानी, होम्योपैथी, जितने सिद्धा, ये सब के लिए आखिर नेक्स्ट एग्जाम क्यों लाया जा रहा है और इसको कैंसिल क्यों नहीं किया जा रहा है। तो डिजिटली भी अगर आप देखेंगे तो अभी प्रोटेस्ट पूरी तरह से बहुत ज़ोरों से चल रहा है, चाहे वो ट्विटर हो, चाहे व्हाट्सअप हो, चाहे वो फेसबुक हो। और आप फिजिकली भी देखेंगे तो लोग आज जो है अपने कॉलेज के बाहर निकल करके और सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि नेक्स्ट एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया जाए। उसी और जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Twitter outcry by homeopathy students, homeopathy student are voicing their dissent on Twitter against the government decision. The student have initiated Twitter campaign. उन्होंने जो हैशटैग चलाया था उसमें उन्होंने जो हैशटैग यूज़ किया उसका था नाम हैशटैग नो नेक्स्ट एग्ज़ाम। तो उन्होंने हेल्थ मिनिस्टर से, मिनिस्टर ऑफ आयुष से रिक्वेस्ट किया था और लगभग हजा हज़ार से भी ज़्यादा बच्चों ने सूरत में, गुजरात में उन्होंने ट्वीट किया, ईमेल किया जो है गवर्नमेंट को कि जल्दी से जल्दी जो है इसको कैंसिल कर दिया जाए। और इस तरह से पोस्टर आपको अभी देखने को मिल जाएंगे। और fight for your right, no next exam. तो ये जो व्हाट्सअप नंबर आपको यहाँ पे दिख रहा है, व्हाट्सअप On this number. तो ये नंबर हमारे ग्रुप का एक नंबर है, इस ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हैं और यहाँ पे हम सभी चीज़ों के बारे में बता रहे हैं और नेशनल एग्जिट एग्ज़ाम को कैसे हम लोग प्रोटेस्ट करके और उसे पोस्टपोन करवा सकते हैं, उसकी भी यहाँ पे डिस्कशन चल रही है। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं इस व्हाट्सअप नंबर पे। Fight today for a better tomorrow. आज अगर बहुत सारे बच्चों जो है ना वो अगर नेक्स्ट एग्ज़ाम में क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो कहीं ना कहीं उनकी लाइफ देखा जाए तो वो बिल्कुल बर्बाद जैसी हो जाएगी और वो कहीं ना कहीं अपने होप को भी वो तोड़ देंगे, क्योंकि स्टूडेंट मेडिकल के स्टूडेंट होते हैं वो हॉस्पिटल में जाने के बाद वहाँ पे सभी मेडिकल की चीज़ को सीखते हैं और थियोरेटिकल चीज़ वो कॉलेज में सीखते हैं।
मैक्सिमम जो
तो जो रियल स्टडी होती है उनके हॉस्पिटल में होती है। जब वो नेक्स्ट एग्ज़ाम को क्वालिफाई करेंगे तभी जाना पड़ेगा, तो इससे तो प्रॉब्लम हो जाएगी कि वो हॉस्पिटल जा ही नहीं पाएंगे कभी। अब ये वो प्रैक्टिस के लिए कभी जा नहीं पाएंगे, ना ही वो सीख पाएंगे। तो बहुत सारे बच्चों के लिए ये मुश्किल भी हो सकता है। इसलिए आप hash tag no national exit test करके भी कंपेन चला सकते हैं और इस प्रोटेस्ट में आप योगदान दे सकते हैं। उसी तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे कि national exit test and national teacher eligibility test in homeopathy made compulsory ये बताया गया था। उसी के खिलाफ जो है होम्योपैथी के बच्चों के द्वारा ट्विटर पे हैश टैग नो एग्जिट एग्ज़ाम करके उन्होंने ट्वीट किया आयुष मिनिस्ट्री को। और कई सारे बच्चे जो है इस तरह से प्रोटेस्ट कर रहे हैं, चाहे वो फीमेल डॉक्टर हो या फिर मेल डॉक्टर जो आगे चल के डॉक्टर बनने वाले हैं। उसी तरह से जब मिक्सोपैथी के बारे में आ रहा था, बातें चल रही थी कि एलोपैथी, आयुर्वेदा और होम्योपैथी सब मतलब मिक्सोपैथी होना चाहिए, तो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन गुजरात के द्वारा एनएमसी के खिलाफ प्रदर्शन किया गया था। उसमें बताया गया था, वो कहना चाहते थे कि हम जो है आयुष के अगेंस्ट नहीं है, मतलब we are not against Ayush, पर मिक्सोपैथी बंद करो। उनका यही कहना था कि मिक्सोपैथी नहीं होना चाहिए। तो ये भी एक प्रोटेस्ट उस समय किया गया था, लेकिन सरकार के द्वारा उस समय इस पे कोई कार्रवाई नहीं की गई थी, बल्कि ये बताया गया था कि कुछ-कुछ स्टेट्स में जो है अलाउड रहेंगे, जैसे कि महाराष्ट्र वगैरह में जो है मिक्सोपैथी अलाउड है, आयुर्वेदिक डॉक्टर एलोपैथी प्रैक्टिस कर सकता है। तो उसके खिलाफ ही इन्होंने एक प्रोटेस्ट किया था। तो उस प्रोटेस्ट का तो सरकार ने कुछ उसके लिए कोई सक्सेसफुल जो भी चीज़ें चाहिए था उन्होंने उस पर कोई भी निर्णय नहीं लिया। तो हम आशा करते हैं कि जो बच्चे आज एग्जिट एग्ज़ाम नहीं चाहते हैं उस पर एक अच्छा निर्णय लिया जाए और जल्दी से जल्दी नेक्स्ट एग्ज़ाम को पोस्टपोन्ड किया जाए, जो नया बैच है उनसे शुरू किया जाए। और यहाँ पे और भी चीज़ें आप देख सकते हैं कि keep purity in every pathy, जैसे उनका कहने का मतलब है कि अगर आयुर्वेदिक डॉक्टर है तो आयुर्वेद, प्योर आयुर्वेद प्रैक्टिस करना चाहिए, तभी उसकी वैल्यू होती है, उसका रिस्पेक्ट भी होता है। उसी तरह से होम्योपैथी है तो होम्योपैथी डॉक्टर अपना होम्योपैथिक मेडिसिन यूज करे, क्योंकि फिर उसकी अलग रिस्पेक्ट होती है। लेकिन अगर सभी मिक्सोपैथी करेंगे तो फिर यहाँ पे कहीं ना कहीं देखा जाएगा कि हेल्थ का जो स्टेटस है भारत में वो धीरे-धीरे कमज़ोर पड़ने लगेगी। और ये बिल्कुल सत्य है, क्योंकि जो भी B M S graduate student है उनसे हमारी हमेशा एक रिक्वेस्ट रहती है कि आप आगे चल के आयुर्वेद की प्रैक्टिस करें, आपको एक दो साल बहुत ही मुश्किल पड़ेगा प्रैक्टिस करने में, लेकिन उसके बाद अगर आप धीरे धीरे चीज़ों को समझते जाएंगे, सीखते जाएंगे, पेशेंट आपके पास धीरे धीरे बढ़ने लगेंगे, तब आप एक सक्सेसफुल आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर बन जाएंगे। तो इसी तरह से यहाँ पे बहुत सारे बच्चों के द्वारा जो एमबीबीएस के बच्चे थे उन्होंने यहाँ पे स्टैंड अगेंस्ट मिक्सोपैथी करके उन्होंने भी प्रोटेस्ट किया था। से आज जो है नेक्स्ट एग्ज़ाम के ख़िलाफ़ भी हमारे आयुष के बच्चों के द्वारा जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं उनके द्वारा आज प्रोटेस्ट किया जा रहा है। तो हम आशा करते हैं कि वो इस प्रोटेस्ट का सरकार बहुत ही अच्छे तरीके से इसका निर्णय ले और नेक्स्ट एग्ज़ाम को जल्दी से जल्दी पोस्टपोन्ड करे या तो वो न्यू बैच से शुरू करे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। धन्यवाद।